स्वयम साहता समों में जुड़ने के 5 सबसे बड़े फायदे आज के इस वीडियो में आप सभी को जानकारी देने वाले हैं कि समों में जुड़ने के क्या-क्या फायदे हैं या फिर समों में जुड़ने के आगे तो हजार पचीस में कौन-कौन से फैदे हमें मिलेंगे कौन-कौन से लाव होंगे आज के इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं इसलिए वीडियो को पूरा अंतर तक देखिएगा चैनल पर जो भी वहने पहली बार आई हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लें लाइक और शेयर करना ना भूले जिन लोगों को स्वेम साथा समो की बिल्कुल भी जानकारी नहीं है तो समो की आलरेडी चैनल पर बहुत सरी वीडियो अपलोड किया है हमने समो में नहीं जुड़ी है तो समो में जरूर जुड़े तो चले अपडेट बताते हैं सबसे पहले बता दें यहाँ पर कि सबसे पहला जो लाब है वह है नौकरी समो में जब भी आप जुड़ेंगी तो आपको नौकरी का अउसर मिलेगा नौकरी करने का अउसर मिल जाएगा चाहे आप अनपढ़ हैं चाहे आठमी पास हैं पांचमी पास हैं दसमी पास हैं बराहमी पास हैं या फिर जितनी भी आपने पढ़ाई की हैं हर प्रकार की आपको समू में नौकरी मिल जाएगी अब ज्यादतर क्या होता है कि बेहने कहती हैं कि हम तो पढ़े लिखे हैं यह तो मेरा समू में क्या काम है हम समू में क्यों जुड़े मुझे क्या लाब ही मिलेगा तो जरूरी नहीं है कि समू में जुड़ी है बहने वो पढ़ी लिखी ही होनी चाहिए अनपढ महिलाओं के लिए भी कई सारी नौकरिया है अनपढ महिलाओं के लिए समू में कौन कौन सी है तो सबसे पहला लाब तो आपको। यही हो गया कि समू में चुड़ने से आपको न्वकरी का वसर मिल जाएगा आसानी से कहीं भी इसके लिए बھटकना بھی नहीं पड़ेगा आपको नहीं तो जो सरकाई नौकरियां मिलती है उसके लिए तो बहुत आपको एक्जाम देने पड़ते हैं काफी कुछ करना पड़ता है लेकिर इसमें ऐसा कुछ नहीं है कुछ नौकरी ऐसी है जो ट्रेनिंग्स होती हैं इंटर्वी वगरा लेकिन ज्यादा तर नौकरियों में आपको कोई भी परिच्छा देने का हो सकता नहीं होती है समौ में नौकरी की जानकारी चाहिए तो बहुत सारी वीडियों इसके भी अपलोड मैंने कर रखी है जहाँ है बात करते हैं दूसरे लाब की तो समौ में जुड़ने का जो दूसरा लाब है वह है सुरोजकार आप माल लेते हैं खुछ बेहने ऐसी हैं जो नौकरी करना नहीं जाती है ठीक है या फिर कर भी रही है तो उन्हें लगता है कि मुझे मतलब की रोजकार भी करना है अपना कोई उद्योग करना है कोई उद्योग सुरू करना है जैसे की पालर हो सकता है या फिर किराना स्टोर आप खोलना चाहती है या फिर रेडिमेट कप्टे का काम करना च चाहती है या फिर समू में आपको बहुत सारे रोज़कार की मैंने चानकाई जिग दी है जो कि 2,000-4,000 रुपए लगा करके आप कोई रोज़कार उद्ध्योख सुरू कर सकते हैं अगर बत्ती धूबत्ती मोम बत्ती और दियां मेकिंग मसाले का विजनेस हो गया रूई बा ठीके से आप रोज़कार कर सकती है अब आप सोचेंगी कि रोज़कार करना है तो मुझे पैसा मेरे पास नहीं है तो क्यों टेंसन लेना है पैसा तो आपको समू से ही लेना है ठीक है समू आपको पैसा देगा समू से आप पैसा ले सकती है जो कि समू क्या जो आप भी जिस उसमें से आप 10,000-5,000 जो भी आपको लेना हो अपना ले लीजिए एक परशेंट ही ब्यास लगता है जो कि काफी अच्छा है और उसको ले करके अपना कोई भ्यूद्यों कर सकती है आप चाहें तो समु की बेहनों के साथ कर सकती है आपस में मिल करके लिया फिर आप चाहें चाहँगे आपको अब ट्रेनिंग कौन देगा ट्रेनिंग 8-110 के दोरा दिया जाएगा वह बिल्कूल फ्री में ठीक है घर पे ही आपको आ करके ट्रेनिंग दी जाएगी को कहीं जाना भी नहीं होगा कुछ चाहिए्ट आपको घर मिल जाएंगी अपने गाउं में आर ट्र कि विकार संस्थान करें के लेने के लिए और आर्सेती के दौरा भी आपको लोन उपलब्ध कराइजाता है 50 का तो वह से बहुत ले सकती हैं आप के उपड़कर निर्भभ करता है कुल मिलाकर आर्सेटी से ट्रेनिंग लेने के लिए अगर आपको गाउं में ट्रेनिंग लेनी है तो पांस जित्ता की जो ट्रेनिंग होगी तो वो आपको गाउं में मिल जाएगी इससे अधिक ट्रेनिंग गाउं में नहीं मेरेगी वो आपको आर्सेटी विकाससान कारले प उसका लाव सिबसे पहले समू को दिया जाता है, समू की बहन को दिया जाता है, बात करते हैं, सरकार की योशना में जैसे आवास का लाव हो गया, और सौचाले का लाव हो गया, और इसी के साथ साथ जो रासन कार्ड है, अब जैसे कि अब ये नियम आने वाला है, बहुत ही ज तुन्ने में आ रहा है 2025 में ऐसा होगा और आइसमान कार्ड का हो गया थे इन सब चीजों का ऐसे ही बहुत सरकारी की योजना है विविन प्रकार की उनकी वीडियो भी चैनल पर अपलोड की है मैंने देख सकते हैं आप लोग तो योजना का सरकारी लाब मिल जाएगा आपको स कुछ लाब आयकर सबसे पहले शमू में आएगा ठीक है आपके गउं में अब बात करते हैं 4 लाब की चौथा लाब है कि बचत करना अगर महिलाओं को जिसी की पहले क्या होता था मैं बचत नहीं करती थी लेकिन समू में जुणने के बाद महिलाये बचत करना सीख जाती है दस-दस रुपए ही बचाएंगी आप इंसान एक एक रुपए एक अठा करता है तो भी एक दिन बड़ा बैसा बन जाता है ठीक है तो दस-दस रुपए आप एक अठा कर रही है और सामुहिक रूप से एक अठा कर रही है समुह में रह करके एक अठा करें तो इ समू में जुड़ने के बाद महिला हैं बाहर जा रहे हैं नौकरी कर रहे हैं रोज़कार कर रहे हैं अपना काम खुद कर रहे हैं तो यह था चौथा लाब समू में जुड़ने का बात करते हैं पांचवे लाब की तो समू में जुड़ने का पांचवा जो लाब है वो है आतन बनना समो में जुड़ने के बाद महिला आगने भर बन जाती है हर महिला चाहे वो कोई भी काम कर रही हो समो में क्योंकि वो नौकरी करने लगी वो रोजकार करने लगी उसे सरकारी योजनाओं का लाब मिलने लगा और मान सम्मान भी मिलने लगा चारो तरफ से घर परिवार म प्रेंड से अपने अपने पर खड़ी होंगी और लाइक कर ऽुकार की बहूं हर जगर जो भी काम लिया जाता है वो सबसे पहले समू से ही ली जाता है उनके भी लाब आपको मिलते रहेंगे वैसे तो कहने को तो बताएंगे तो हम आपको और भी बहुत सारे लाब हैं लेकिन यह मुख्य पांच लाब तो इस जानकारी को जितने चाहिदा उसके सेयर करें और भी लोगों के साथ जो लोग भी समू में भी तक नहीं जुड़े उन्हें जोड़ने का प्रयास करें क्योंकि आगे भी समू में बहुत सारे लाब मिलेंगे जो कि आगे के वीडियोस में सेयर किये जाएंगे अल्रेडी जो अप्लोड की है वीडियोस को जरूर यगो चेनग कि अन्हें जो वीडियोस जो जो कि आगे अल्रेड़ने का प्लिमार सेयर का